हालो पीपल आम बैक विद वन मोर सेशन और टोपिक इस डिफरेंस बिविन सौ एंड शौ दरहसल आप बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस्पेशली हिंदी बोलते हैं पर उनके साथ एक इशू रहता है कि वो सौ कहां यूज करें और शौ कहां यूज करें और वो सौ को शौ मे कैसे कनवर्ट करें यह बहुत बड़ी मुश्किल होती है हमारे लिए और स्पेशली इस प्रिनसेशन पर हम बहुत साथ स्टागल भी करते हैं और एज यू नो इंगलिश में अगर हम से को शे करते हैं तो वो गलत है और कई बार इसके मतलब भी बदल जाते हैं जैसे साई अलग अलग चीज़े हो गई और मतलब भी गलत निकल गया तो सबसे पहले कि हम शाउंड कैसे निकालेंगे और साउंड से आप वाकिफी हैं क्योंकि यह बहुत कॉमन हैं तो दरसल जब आप टंग को फ्लैट रखते हैं और जब एर ब्लो करके बाहर निकालते हैं एर गैद है और आपने एर गैदर किया और पास किया रिलीज किया तो वो निकलता है साउंड हाउ बाउड शाउंड दरसल शाउंड के केसिज में आपको थोड़ा एर को रोकना है तंग को थोड़ा रोल करना है और उसके बाद ब्लो करना है अगर आपको शाउंड करने में इशू है तो उसके लिए आप क्या करेंगे सबसे पहले टंग को रूल करेंगे इस शेप में ध्यान रखेगा अगर आप टंग फ्लाट रखेंगे तो अगर एर ब्लो करेंगे तो वो साउंड सा होगा like say, sound, टंग फ्लाट है सा means टंग फ्लाट करके आप एर ब्लो करते हैं तो ये साउंड निकलता है सा what if आपने टंग को थोड़ा सा रोल किया इस कदर से इस तरीके से और फिर आप एर ब्लो करेंगे तब ये निकलेगा शा try कीजिए, टंग थोड़ा रोल कीजिए श, श, स, नव, श, अगर आप करते हैं तो एर ब्लो होगा जब आप टंग को थोड़ा रोल करेंगे, एर गैदर करके आप ब्लो करेंगे, फिर से देख लीजिए, टंग आपका फ्लाट है right now, क्या हुआ, स, फ्लाट पे हुआ, what about श, ध्यान रिकिएगा, आपको टंग रोल करना है, एर ब्लो करना है, गैदर करने के बाद, तो पहले आप एर गैदर कीजिए इंसाइड, श, और उसके बाद स्लोली रिलीज कीजिए, पर ध्यान रिकिएगा, टंग अगर आपका र थोड़ा नहीं हुआ, कर्व थोड़ा नहीं हुआ, तो साउंड श, नहीं निकलेगा, श, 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 फर्क देखिए, टंग आपके फ्लाट हैं, और आप एर ब्लो करें तो स, स, और अगर आप थोड़ा सा कर्व करते हैं, तो वो बन जाता है श, अब आप इसको थोड़ा स fast blow करेंगे तो यह sound शाब बन जाएगा जैसे अब आप इसको word में convert करना चाहते हैं तो पहले आप slowly practice कीजिए जैसे श, shy, sigh, repeat फर्क देख लिजे दोनों में अगर आप tongue flat करते हैं तो वो बनता है sigh, थोड़ा roll कीजिए shy, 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 अगर tongue थोड़ा सा कर्व करेंगे को roll करेंगे तो वो और आप air blow करेंगे तो वो निकलेगा shy, कुछ और words की practice आप कर लीजे देखिए, sh, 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 श, बनता है ये so, s, h, y, shy, s, a, y, say, sh, shy, say, should, s, h, o, u, l, d, should और, s, h, y, shy, s, h, a, l, shall, फर्क देखिएगा आप practice इससे करें और next class में हम लोग कुछ tongue twisting पे kit practice करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि एक साथ अगर दो word आजाएं तो कैसे उसको practice करेंगे पर तब तक के लिए आपको practice करना है difference create करने के लिए sh, कैसे pronounce करेंगे और saw कैसे pronounce करेंगे so this is all for today, have a good time, enjoy, bye